हाई फ्रेंड्स मेरा नाम है संदीप और लेके आए हूँ एक फ्रेश एपिसोड बेस्ट लापटाप अने 25,000 के अंदर लास्ट येर मैंने एक बार ये एपिसोड निकाला था बहुत जादा लोगों ने डिमांड करी लेकिन दोस्तों ऐसा होता है कि जैसे मुबाइल के आया है कि जो 2019 के अंदर जो लेटस्ट लापटाप जो आ गए हैं उनके हिसाब से मैंने अभी एर्रेंजमन आई है ये 25,000 से नीचे की जो लापटाप है मनें मोटा मोटा 20,000 से लेके 25,000 के बीच में तो इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखेगा उमीद करता हूँ आ आपको Core i3 का processor मिल जाता है 6 generation का 4 GB की सिंदर आपको RAM मिलते है इसको आप 8 GB, 12 GB या 16 GB तक बढ़ा सकते हैं 1 TB की सिंदर आपको hard drive देखने को मिल जाएगी साथ ही आपको 15.6 इंचिस का display देखने को मिलेगा 15.6 इंचिस के display के अंदर खासियत ही होती है कि numeric pad आपको अलग से मि numeric pad का अलग होना उन्हें एक edge देता है और advantage मिल जाती है साथ में बड़ी screen पे जिस पर थोड़ा सा animation का या multimedia काम करना है तो उनको भी सिंदर फाइदा रहता है तो 15.6 इंचिस के सिंदर आपको screen मिलने वाली 5 घंटे का battery backup सिंदर आपको देखने को मिल जाता है और 2.1 kg कीजी सिंदर आपको battery backup देखने को मिलता है तो साड़े चार घंटे के आसपास का battery backup आप सिंदर मान सकते हैं दोस्तों 2 GHz की frequency के पर चलता है और 3 MB की आपको L2 cache इसके इसके देखने को मिल जाते है 24,990 रुपे का model है लिंक में ती इस description में दे रहा हूँ अगर आप buy करना चाते है तो वहाँ पर जाके click करके आप buy भी कर सकते हैं टिप्स के अगर बात करो तो पहले टिप यह है कि जब भी आप कोई laptop ले तो इस जिसका जरूर ध्यान रखिया कि laptop जो है upgrade हो सकता हो जैसे मैंने अभी इस model के बारे में बताया कि आप इसमें 4 GB RAM आती है लेकिन 8 GB आ 12 GB आप अ लगा सकते हैं क्योंकि बहुत ऐसा होता है कि शुरुआत में laptop की speed काफी सही आती है लेकिन धीरे धीरे जैसे हम इसको इसको इस्तमाल करना शुरू करते हैं वैसे वैसे क्योंकि data और software इसके इंदर आते जा रहे हैं तो इसकी speed जो होती चली जाती है तो ऐसे में जरूरत आप definitely advantage लेजेगा जब भी कभी आपको कोई laptop ले अपने local area से ले या online ले तो यह ज़रूर देखेगा कि इसमें upgrade कितना हो सकता है अब बात कर लेते हैं दूसरे laptop की तो वो है HP का laptop 14QC5009TU दोस्तो इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है 7th generation का Intel Core IT processor जो की 7020U model है और 2.3 Gigahertz की frequency के पर चलता है इसके अंदर आपको integrated Intel का HD 620 का आपको ग्राफिक देखने को मिल जाएगा तो आप ठीक टा गेमिंग की सिंदर कर सकते हैं 9 January 2019 को यह launch हो है तो अभी latest model है आप इसके लिए जा सकते हैं 4GB की सिंदर आपको RAM देखने को मिलेगी जिसे आप बढ़ा सकते ह एक TV की सिंदर आपको hard drive देखने को मिल जाती है 14 इंचिस का आपको display देखने को मिलेगा जो HD display है इसंदर आप webcam बगारा भी लगा हुआ है 1.59 kg का इसंदर आपको weight देखने को मिलेगा और कमाल की बात यह है कि इसके अंदर आपको 7 घंटे का battery backup जो है देखने को मिलता है 50% यह charge कर देता है laptop को 45 minutes के अंदर लेकिन condition apply उस time पे laptop आपका बंद होना चाहिए यह company चाहिद आपको नहीं बताए लेकिन मैं आपको बतायता हूँ कि 45 minutes में आपको 50% charge जागा मतला कि 3.5 घंटे का battery backup आपका almost हो जाएगा लेकिन laptop उस time पे off होना चाहिए तो यह laptop है उनके ल बाखी webcam, bluetooth, wifi वेगरा इस अंदर आपको मिलनाई वाला है दोस्तो HP की जहाँ पर बात करी महाँ पर मैं एक बात आपको ज़रूर बता दूँ HP में और लबग सभी brands के अंदर consumer और commercial दो segment देखने को मिलते हैं अब यह कभी आपको कोई बताएगा नहीं लेकिन मैं आपको बता commercial segment वाले जो laptop होगे हैं उनकी configuration आपको ज़्यादा मिल जाएगी और price उनका आपको कम देखने को मिलेगा तो अगर आप एक student है या फिर आप working है तो इसका ध्यान रखेगा जब भी आपको जाएं तो यह पूछ लिजेगा भया यह consumer segment का है या commercial segment का है हो सकता है आपको commercial segment में same configuration कम price आपको laptop देखने को मिल जाए और बाकि इस laptop का link तो मैं आपको नीचे दही रहा हूँ आप click करके उसको buy कर सकते है अब हम move on करते है अपने तीसरे laptop की तरफ तीसरे laptop जो है Lenovo का ही है IdeaPad लेकिन 330 है क्योंकि इस इस इंदर आपका 7th generation का Core i3 process देखने को मिल जाता है दोस्त जो है वो system में इस इंदर आपको Windows जो हो अलग से डालनी पड़ेगी वैसे जो पिछले जो दो laptop बताएं उसकंदर भी आपको DOS बेसी देखने को मिलने वाला है एक जो HP का जो मैंने बताता है उसकंदर आपको Linux देखने को मिलेगा लेकिन Linux जो हो जातार लोग इस तरह इस्त जो बीच में इसके हिंज मतले जहां पर आपको screen और laptop आपस में मिलता है न मतले आप ऐसे खोलते हैं तो समय जो बीच का एरिया होता है वो हिंज होता है वहाँ पर तो हिंज इसके जो हो इतने खुल जाते हैं कि आप 180 इतना आप इसको खोल सकते हैं नॉर्मली मेरा ये laptop भी नहीं खोलता है तो मैं अभी आपको बतानी पाँगा बड़ा आप मोटा मोटा मानके चलेगी जैसे अभी इतना खोल रहा है न तो इसको मैं 180 मतला बिल्कुल सिंपल सी आप 180 डिग्री आर आप जानते हो सब जानते हो इतने पढ़े लिखे सारी ची और डेफिनेटली मुझे काफी अच्छा लगा 25,000 ये अभी थोड़े दिन पहले 22,500 होगा था अभी 25,000 की रेंज में है थोड़े दिन पहले 26,000 का हो गया था तो इसके प्राइस थोड़े से फ्लक्शुएट होते रहते हैं इसका ध्यान रखेगा जब भी आपको ये 25,000 स सम्थिंग का प्राइस का चल रहा था बात कर लेते हैं अगले टिप्स के बारे में दोस्तों कई बारे हम झी सोचते हैं कि वारंटी या गरंटी क्या है हला कि मैंने इसके लिए एक स्पेशल वीडियो बनाया है वारंटी और गरंटी में क्या फरक होता है मेरे चैनल पर आप से तूट जाए चीज पानी गिर जाए उसके अंदर या आग लग जाए इस तरह कि किसी भी चीज कोई ऐसा दुरगटना होते तो उसकी गैरंटी या वारंटी आपको नहीं मिलने वाली है तो हमेशा ध्यान रखेगा कि कोई भी मैनेफैक्टरिंग डिफेक्ट अगर ह होता है तो उस की वरांटी जो है लग होता है और भी अ क्वी या अलग होता है तो ध्यान रखेगा कि जब आपको शेक्ट कर्ents कीज कर रखेड़ हों dog जो है तब आपको वरंटी मिलने वाली हो 99 प्रसेंट आपको वरंटी खी ही देती है तो अगले अगर laptop की बात करें तो Dell brand का वो laptop है Dell Vostro 3568 दोस्तो इस laptop के अंदर आपको 7th generation का i3 processor देखने को मिल जाएगा साथ में 4GB की RAM यह DDR4 की RAM है काफी अच्छी मिलेगी high frequency की RAM है काफी अच्छी आपको performance देखने को मिल जाएगी 1TB की hard drive है 15.6 इंच का आपको HD screen देखने को मिलेगा Linux इसके अदर आपको मिलेगा और करीब 2.18 kg का आपको weight देखने को मिलने वाला है बाकी webcam, bluetooth, wifi वगरा सारे support आपको देखने को मिल जाएगे Dell brand काफी strong brand है मैं recommend करता हूँ लोगों को आचा दोस्तों आपने एक चीज़ का ध्यान दिया होगा कि मैंने इस जितनी भी लेस्टेस के अंदर मैंने HP का, Lenovo का, Dell का ऐसी मैंने laptop रखे हैं बाकी बहुत सारे brand ऐसे आते हैं जिनका laptop मैं रख सकता था पर मैं नहीं रखा क्योंकि ऐसा था है दोस्तों आप एक बार चीज़ खरीद लेते हैं तो बात मैं service में दिक्कत नहीं आने जिए इन company के आपको parts पी बड़े आराम से मिल जाएंगे service center पी बड़े आराम से मिल जाएंगे और आजकल तो इन तीनों company ने आपका home service भी चालू कर दिया तो कोई दिक्कत है तो घर पे आके भी service कर सकते हैं इसके अलावा मैंने एक refurbished करके आता है अगर आप आज के तारिक में Amazon या Flipkart खोलेंगे ना तो आपको दिखेगा कि अच्छा ये तो available है साथ में refurbished भी available है मैं personally ये सोचता हूँ कि refurbished laptop जो है इनसान को नहीं लेने चाहिए reason उसके पीछे ये है कि देखो दो वज़े से अब जितना वर्जी कोई कुछ भी को बोले कि यार मैंने इतना वो करा लिया company fit करा रहे है नया तो नया ही होता है यह मैं मानता हूँ और electronic items में पुराना समाल लेना ठीक नहीं है क्योंकि battery backup पे फरक पड़ जाता है और काफी सारी चीज़े ऐसी होती है कि अब इससे ज़्यादा और क्या बल्ब है वो यह नहीं पता कि कौन सी बारी में fuse होने वाला है हमको तो नहीं मालूम है electronic item में लेकिन नहीं होती है तो उसका कही ना कहीं trust होता है कि अभी इसका life cycle जो है वो चलेगा भी लंबे डाइम तक तो रीफर बिश्ट पर मैं थोड़ा सा कम बिलीव करता हूँ इसके अलावा उम्मीद करता हूँ laptop और मेरी tips दोनों आपको अच्छी लगी होंगी इसी के साथ जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि giveaway चल रहा है अगर आप चैनल को subscribe करते हैं तो definitely मेरी तरह से best of wish है कि आप giveaway जीच जाए और आपने अगर मुझे instagram पे follow नहीं किय आएगा और मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स वीडियो के अंदर